दोस्तों Powerbutton तो हम सभी लोगों के मोबाइल में रहता है यहाँ पर, जिससे बेसिकली आप अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करते हैं, रिस्टार्ट करते हैं, या फिर यहाँ पर इमरजेंसी मोड भी आप जो है ऑफ ऑन जो है कर सकते हैं। ये तीन चार ही काम आप कर सकते हो। लेकिन आज दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपको आपके मोबाइल के Powerbutton की चार, एक नहीं दोस्तों दो नहीं, पूरी चार अल्टीमेट खुफिया ट्रिक बताने वाला हूँ। आपके पास कोई भी मोबाइल हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये चारों की चारों खुफिया ट्रिक आप अपने मोबाइल में यूज कर पाएंगे। और दोस्तों ये जो चार ट्रिक आज मैं आपको बताने वाला हूँ आपके मोबाइल के Powerbutton की, ये आपके इन फ्यूचर बहुत ज़्यादा काम आने वाली है दोस्तों, क्योंकि अब आप इस चीज़ को सीखेंगे तो भविष्य में आप इसको यूज भी जरूर करेंगे और आपके बहुत ज़्यादा काम ये बात आने वाली है जो आज मैं आपको आपके मोबाइल के Powerbutton को लेकर बताने वाला हूं। दोस्तों आज आप इस वीडियो को देखकर कहने वाले हो कि काश ये ट्रिक मुझे पहले पता होता, और एक प्यारा सा कमेंट भी कर देना यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम नहीं लेता हूँ, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया आपके मोबाइल के Powerbutton की चार खुफिया ट्रिक बताने वाला हूं, चारों की चारों आपको ध्यान से देखनी है। पहली ट्रिक की ओर बढ़ते हैं डायरेक्टली। पहली ट्रिक क्या है दोस्तों, थोड़ा ध्यान से समझना। ओके दोस्तों, यदि आप अपने मोबाइल की सेटिंग में जाएंगे, यहां पर इस तरीके से आप सेटिंग में चले जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहां पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जिसका नाम होगा lock screen. आप यहां पर lock screen वाले सेटिंग में जो है चले जाएंगे। यहां पर जाने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, ओके, जिसका नाम होगा सिक्योर lock सेटिंग। आप सिक्योर lock सेटिंग वाले ऑप्शन पर चले जाएंगे। यहां से आपके मोबाइल का जो पैटर्न पिन होगा वो आपसे एंटर करने के लिए बोला जाएगा, तो आप यहां पर अपने मोबाइल का जो पैटर्न है उसको डालेंगे। अब यहां पर बहुत सारी सेटिंग ऑन हो जाएगी आपके मोबाइल के अंदर। ओके, यहां पर दोस्तों यदि आप एक सेटिंग को ऑन करते हो तो आपको क्या फायदा मिलने वाला है। और वैसे दोस्तों मैं कहूंगा आप अपने मोबाइल में इस सेटिंग को 24 आवर्स ऑन रखिएगा, क्योंकि ये सेटिंग आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है दोस्तों। जब आपका मोबाइल खोया जाएगा और आप उस चोर को पकड़ना चाहते हो और साथ ही साथ अपने मोबाइल के सभी डेटा को सिक्योर करना चाहते हो, ओके, तो ये सेटिंग आपके इन फ्यूचर बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी देखने को जिसका नाम होगा lock नेटवर्क एंड सिक्योरिटी। आप इस सेटिंग को ऑन कर देंगे। बाय डिफॉल्ट बहुत सारे मोबाइल रहते हैं जिनमें ये सेटिंग पहले से ही ऑलरेडी ऑन मिलती है, तो आप गलती से भी सेटिंग को बंद मत कर देना दोस्तों। ओके, बंद मत कर देना। ओके, चेक कर लेना ऑन है या फिर नहीं है। ऑन है तो अच्छी बात है, ऑन नहीं है तो इसको ऑन करना। अब इसका फायदा आपको क्या मिलने वाला है वो थोड़ा ध्यान से देखना। अब दोस्तों जैसे कि मैंने यहाँ पर Powerbutton से अपने मोबाइल का मोबाइल का lock लगा दिया है। ओके, मान लीजिए मेरा मोबाइल गुम हो गया है। अब ये किसी को मिलता है तो सबसे पहले मैं क्या काम करूंगा, जैसे मेरा मोबाइल गुम हो जाएगा मैं कोई और दूसरा फ़ोन लूंगा और उस फ़ोन से अपने मोबाइल को ट्रैक करूंगा। ओके, वो आप सभी को पता है ट्रैक कैसे करते हैं, फाइंड माई मोबाइल से, ओके, ट्रैक कर लेते हैं अपने मोबाइल को। लेकिन यदि दोस्तों जो आपके मोबाइल, जिसको आपका मोबाइल मिलेगा, यदि वो चालू रहेगा, उसको पता चल जाएगा कि इस मोबाइल का इंटरनेट मुझे बंद करना है, नहीं तो ये ट्रैक हो जाएगा। तो वो क्या काम करेगा, Powerbutton पर क्लिक करेगा और lock तो उसको पता नहीं होगा आपके मोबाइल का, तो यहाँ पर इस तरीके से नोटिफिकेशन में जाएगा और यहाँ से आपके मोबाइल के इंटरनेट को बंद करने की कोशिश करेगा। तो जैसे वो उसको बंद करने की कोशिश करेगा, ये बंद नहीं होगा, ये पहले आपका जो है पैटर्न मांगेगा, यानी कि lock ओपन करने के लिए बोलेगा। ओके, इसी तरीके से यदि वो चाहेगा कि यहाँ पर जो है वाईफाई बंद करना है, यदि वाईफाई कहीं से कनेक्ट हो रहा है तो वाईफाई भी यहाँ पर बंद नहीं होगा। ओके, यानी कि जो आपकी नेटवर्क सिक्योरिटी है वो lock हो जाएगी। अब बिना lock ओपन किए आपके मोबाइल के जो नेटवर्क है उनको कोई बंद नहीं कर सकता है। ओके, इसका आपको फ़ायदा मिल जाएगा जब आपका दोस्तों कहीं भी मोबाइल गुम होगा तो आप उसको आसानी से ट्रैक कर पाएंगे, क्योंकि अगला बंदा आपके जो है नेटवर्क को बंद नहीं कर पाएगा, इंटरनेट को बंद नहीं कर पाएगा। ओके, यदि कोई दोस्तों बहुत ज़्यादा चालाक आदमी है तो फिर उसका तो कोई तोड़ नहीं है इस मार्केट में, आप सभी को पता है। लेकिन यदि किसी साधारण से व्यक्ति को आपका मोबाइल मिलता है, ओके, तो आप उसको ट्रैक कर पाएंगे यदि आपकी ये मोबाइल में सेटिंग ऑन रहेगी तो। अब दोस्तों बात करते हैं सेकंड ट्रिक की। सेकंड ट्रिक क्या है दोस्तों, जब आप अपने मोबाइल का lock लगाकर रखते हो Powerbutton से इस तरीके से, जब आप इसको lock को ओपन करने आते हो तो आपका जो यहाँ पर ये होम पेज रहता है ना, lock, lock वाला ही, ओके, ये lock वाला होम पेज है, ओके, मोबाइल की स्क्रीन है। तो यहाँ पर कुछ ऐप रहते हैं, जैसे मेरा यहाँ पर एक ऐप इस साइड है और यहाँ पर है यूट्यूब, ओके, यहाँ पर है वाई टी स्टूडियो। तो मैंने ऐप को सिलेक्ट किया हुआ है। तो यहाँ पर आप शॉर्टकट बना सकते हो जिससे कि आप डायरेक्ट भी इन ऐप में यहाँ से क्लिक करके और पासवर्ड को ओपन करके डायरेक्ट जा सकते हो। तो मेरे पास पिछली कमे-, वीडियो पर comment aa rahe the आप लोगों के बहुत सारे कि आपके जो मोबाइल के स्क्रीन पर ये ऐप है ये देखने में भी अच्छी लगती है, इस तरह का डिज़ाइन इनका, तो ये हम अपने मोबाइल में कैसे ला सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा वही बताने वाला हूँ। ओके, सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है। ओके, सेटिंग में जाने के बाद आपको दोबारा फिर lock screen वाली सेटिंग में जाना है। ओके, lock screen वाले सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर नीचे जाएंगे। नीचे जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन ढूंढना है जिसका नाम होगा शॉर्टकट। तो ये ऑन ही रहेगा आपका, लेकिन आपको यहाँ पर क्लिक नहीं करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है, इसके ऊपर ऐसे। और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे जाएंगे। ओके, लेफ्ट शॉर्टकट पर क्या रखना है, जैसे ये इस साइड मेरा लेफ्ट है तो यहाँ पर चलिए मैं इस बार यहाँ पर एक ऐप सेलेक्ट करता हूँ। ओके, मैं इस बार टॉर्च कर लेता हूँ। यहाँ पर लेफ्ट साइड मैंने टॉर्च रखा है और राइट साइड आपको क्या करना है वो यहाँ पर आप जो है सिलेक्ट रख, रख लेंगे। तो जैसे मैं राइट साइड में जो है यूट्यूब ही रखना चाहता हूँ, मैंने पहले से ही सेट की हुई है। ओके, अब देखिए दोस्तों, जैसे ही मैं Powerbutton को बंद करता हूँ, जैसे lock लगाता हूँ अपने मोबाइल का, lock को ओपन करते हैं तो यहाँ पर टॉर्च आ गया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों एक साइड टॉर्च और एक साइड यूट्यूब जो है आ गया है। तो देखने में भी अच्छे लगते हैं और यहाँ से शॉर्टकट भी आपको मिल जाता है स्क्रीन lock की स्क्रीन पर ही। ओके, तो है ना दोस्तों सेकंड नंबर की ट्रिक भी आपकी कमाल की ट्रिक जो कि आप जो है यूज कर सकते हो अपने मोबाइल के Powerbutton से। ओके, अब दोस्तों बात करेंगे तीसरे नंबर की अल्टीमेट ट्रिक के बारे में। दोस्तों ये ट्रिक आपके लिए बहुत ज़्यादा खास हो जाएगी। ओके, क्योंकि दोस्तों ये ट्रिक भी आपके उस टाइम पर काम आएगी जब आपका मोबाइल किसी और बंदे के हाथ में चला जाएगा और यदि वो आपके मोबाइल को स्विच ऑफ करने की कोशिश करेगा, ओके, तो आपके मोबाइल को स्विच ऑफ वो नहीं कर पाएगा। ओके, क्योंकि ये केवल आपको पता रहेगा कि आपको अपना मोबाइल स्विच ऑफ कैसे करना है। इसकी अलग अलग कंडीशन हो सकती है। ओके, अलग अलग सिनेरियो में, अलग अलग मामलों में आप इसको यूज कर सकते हो, लेकिन पता आपको होना चाहिए। इसके लिए आप क्या काम करेंगे दोस्तों, आप जाएंगे अपने मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है देखने को, एडवांस फीचर। एडवांस फीचर में जाएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन ढूंढना है साइड की वाला। साइड की ऑप्शन में जाएंगे, यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्रेस एंड होल्ड का। यहाँ पर ये by default power off menu रहेगा। ओके, यदि हम Powerbutton को होल्ड करते हैं, दबाए रखते हैं, तो क्या एक्शन होना चाहिए, तो यहाँ पर पावर ऑफ मेन्यू था। ओके, इस बार हम कर देंगे वैक बिक्सीबाई। ओके, तो अब यदि हम अपने Powerbutton को दबाए रखेंगे ना स्विच ऑफ करने के लिए, तो आप देख सकते हो बिक्सीबाई ओपन हुआ है, ना कि जो है यहाँ पर Powerbutton ऑन हुआ है। ओके, अब दोस्तों यदि आपको अपने पावर को ऑफ करना होगा अपने मोबाइल को, तो वो आप केवल आपको पता होगा आप कहाँ से कर पाएंगे, कोई और बंदा तो नहीं कर पाएगा। ओके, क्योंकि Powerbutton से तो ये काम नहीं होगा। ओके, तो अपने मोबाइल को पावर ऑफ करने के लिए आप जाएंगे यहाँ पर नोटिफिकेशन सेक्शन में, इसको एक बार ऐसे करेंगे, ओके, एक्सपेंड कर लेंगे। अब ये यहाँ पर ऑप्शन आ गया है बीच में। ओके, यहाँ पर दबाएंगे तो यहाँ पर से आप जो है पावर ऑफ को इस तरीके से कर पाएंगे। डायरेक्ट Powerbutton से पावर ऑफ नहीं होगी। ओके, तो इसका आप अलग अलग मामले में अपने आवश्यकता के अनुसार आप इस ट्रिक को यूज कर सकते हो। ओके, अपने मोबाइल के अंदर ये मैंने आपको बता दिया है यूज कैसे करनी है। ओके, अब दोस्तों बात करेंगे चार नंबर की ट्रिक की, जिसका आपको डेफिनेटली पता रहना चाहिए दोस्तों। ओके, ये ट्रिक आपको हमेशा अपने मोबाइल में यूज करनी ही करनी चाहिए। ट्रिक क्या है थोड़ा ध्यान से देखना। सबसे पहले आप अपने मोबाइल की सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद आपको वापस से फिर एडवांस फीचर में जाना है। एडवांस फीचर में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सबसे नीचे पैनिक मोड, या फिर आपके मोबाइल में होगा एस ओ एस। ओके, पता सभी को ये काम क्या है, लेकिन यूज करना नहीं जा नहीं करते हो दोस्तों आप। ओके, आज यूज भी करना और इसके बारे में जानना भी। आप पैनिक मोड पे जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, इसको ऑन करेंगे, पूछेगा एक नंबर ऐड करने के लिए, ऐड पर जाएंगे। ओके, क्रिएट कॉन्टैक्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर कोई नेम डाल लेंगे, जैसे मैं डाल लेता हूँ जोनी, फ़ोन नंबर डाल लेंगे। ओके, जैसे मैं फ़ोन नंबर डाल लेता हूँ ये वाला। ओके, इसके बाद यहाँ पर करेंगे सेव। अब दोस्तों सेंड मैसेज टू आया, यहाँ पर लिखा हुआ जोनी। ओके, अब इससे क्या होगा, मेरा पैनिक मोड ऑन हो चुका है। यदि मुझे कोई इमरजेंसी आती है, ओके, और मैं अपना आ, मेरे मैंने अपने मोबाइल को अपने पॉकेट में डाला हुआ है, मैं lock भी नहीं ओपन करना चाहता, डायरेक्टली कॉल करना चाहता हूँ किसी बंदे के पास, तो यहाँ पर आप एक ऐसा नंबर ऐड कर सकते हो जैसे मैंने आपको बताया। जैसे ही अब आप तीन बार अपने Powerbutton को दबाएंगे, वन टू थ्री, ओके, तो यहाँ पर आप देखेंगे कॉल जो है लग जाएगी। ओके दोस्तों, और दोस्तों उससे क्या होगा, इमरजेंसी कॉल लग जाएगी और आपका मोबाइल ऑटोमेटिक ही उस नंबर पर व्हाट्सएप एक मैसेज भेज देगा, सॉरी, ओके, जिससे कि वो बंदा आपके पास वापस से कॉल कर ले। अब हम जाएंगे मैसेज वाले सेक्शन में, ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर जोनी के पास कॉल जा चुकी है, मैसेज जा चुका है I need help, और उसके पास मेरी लोकेशन भी जा चुकी है। तो वो इसको देखकर दोस्तों क्या करेगा, मेरे पास उधर से कॉल करेगा और कॉल करने के बाद जो है मेरे से पूछेगा क्या कारण हुआ। मतलब इसको आप इमरजेंसी में यूज कर सकते हो। ये ट्रिक आपको हमेशा अपने मोबाइल में लगाकर रखनी चाहिए। ओके, यदि आपके घर में कोई लेडीज है तो उसके मोबाइल में इस ट्रिक को जरूर से सेट करना और उसको इसके बारे में समझाना भी कि जिसे दोस्तों वो किसी मुसीबत में इस ट्रिक को यूज कर पाए अपने मोबाइल के अंदर। ओके, I hope मेरी बात को आप जो है पॉजिटिवली समझ गए होंगे। तो ये था इस वीडियो में। सो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।